खतरा है कि कल को, अभी डब्ल्यू एच ओ की भी रिपोर्ट आई है, कितने लोगों की ये रिपोर्ट आई है कि कल को ऐसा भी हो सकता है कि शायद ये कोरोना वायरस खत्म ही ना हो। प्रधानमंत्री जी भी बार बार आकर एक ही बात कह चुके हैं कि भाई ये बीमारी ऐसी है कि हमें इसके साथ रहने की आदत डालनी पड़ेगी। अब अब हमें इसके साथ रहने की आदत डालनी पड़ेगी क्योंकि इसका कुछ सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा। लेकिन हम लड़ किस बात पर हैं, इस बात पर कोई नहीं लड़ रहा। डेली वेजेस वाले जो लोग हैं, जो अपने भाई लोग हैं, उनको खाना नहीं मिल रहा। लोग कितने घरों से घर में भूखे हैं, हम उनकी मदद करने को तैयार ही नहीं है। ऐसी कोई चीज हम करने को तैयार नहीं है, लेकिन हम इंटरनेट पे लड़ने को खुलेआम तैयार हैं। बिल्कुल मत करो यार ऐसा, तुम पॉजिटिविटी बांटो यार मत। मैं अपने लोगों से तो कहना चाहता हूं, आपने मेरा भी स्वभाव देखा होगा कि मैं जब सर से ऊपर बात कोई जाती है तब मैं रिएक्ट करता हूं, वरना मैं नहीं करता। कम से कम आप लोग जो मुझे देख रहे हैं या जो मुझे चाहते हैं, कम से कम वो ऐसा करे, वो पॉजिटिविटी ढूंढे, नेगेटिव साइड की तरफ ना भागे। यार नेगेटिव चीजों से हाईलाइट में आना बड़ा आसान है, पॉजिटिव चीजों से बड़ा मुश्किल है। लेकिन कोई बात नहीं, अपना सफर बड़ा मुश्किल वाला ही सही, लेकिन कर लेंगे। भाई आपका इस बारे में क्या, अब यार ये आ जाते हैं, देखो tiktok vs youtube, मुझे नहीं पता ये कहां से शुरू हुआ है, क्यों शुरू हुआ है और बेवजह में क्यों इसको इतना बड़ा बनाया जा रहा है। सबसे पहले बात कैरी की कर लेते हैं। कैरी मेरा दोस्त है, छोटे भाई जैसा है, कैरी को हमेशा सपोर्ट है। ये तो वीडियो की बात थी, सोशल मीडिया की बात थी। अगर कैरी रियल लाइफ में भी सपोर्ट या कुछ कहेगा ना, तो मैं उसको तब भी प्यार दूंगा, क्योंकि वो मुझे अब से नहीं कई सालों से जानते हैं, हम एक दूसरे के बहुत अच्छे। मैं इवन यूट्यूब पर भी नहीं था तब से मैं उसकी वीडियो देखता था यूट्यूब पे। तो ये तो बहुत एक अच्छी बात है कि अब हम अच्छे दोस्त हैं और वो बहुत अच्छा लड़का है, ठीक है। उसकी जो वीडियो गई है उसके बारे में मुझे जिस दिन पता लगा रात को, मेरे अगले दिन उससे बात हुई, फ़ोन पे बात करी मैंने उससे, उसने मुझे सारी सिचुएशन बताई। फिर तीन चार बार और हमारी बात हुई। मैंने उसको बोला कोई नहीं कह रही, देख वीडियो आए या ना आए, तुझे मूव ऑन, तुझे मूव ऑन करना है भाई, तुझे आगे बढ़ना है, एक ही चीज में फंसे नहीं रहना। वो भी एग्री किया, हाँ भाई मुझे आगे बढ़ना है। काफ़ी चीज़ें उसके साथ पर्सनल बातें हुई हैं जो मैं यहाँ पर नहीं बोल सकता क्योंकि दो दोस्तों की वो बात होती है, ठीक है। तो मेरा कहना सिर्फ ये है कि क्यों किसी भी बात को, क्यों किसी भी चीज को, है ना, कि इतना बढ़ावा, इतना वो देना क्यों यार। कोरोना वायरस के ऊपर मैं ये कह रहा हूं कि लोगों ने इतनी सारी वीडियो ऐसे ऐसे टॉपिकों पर बना दी, मैं देख रहा था कोरोना वायरस के ऊपर बना देते ना, कुछ ऐसा भी एक मैसेज भी दे देते ना लोगों को जो जागरूकता कर देता तो थोड़ा अच्छा लगता। भाई एक थोड़े से दो चार फर्जी फोटो ही खिंचवा देते ना किसी को खाना देते हुए, मैं उसमें भी खुश हो जाता।
है ना। लेकिन एक खामा खा कोई बंदे ने कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, उस पर रिएक्ट कर रहे हैं, भाई नहीं है आप लोगों को जरूरत यार, नहीं है आप लोगों को जरूरत। मुझे जो पर्सनली लगता है नहीं है आपको इन सब चीजों की जरूरत। डेली भुखमरी के कारण हमारे देश में हर आदमी कितनी मदद कर रहा है, प्रधानमंत्री कितनी मदद कर रहे हैं, डेली भुखमरी से कितने लोग मर रहे हैं, उनकी बात कर लो, उनके बारे में कुछ पोस्ट कर लो, उनकी बातें कर लो, नहीं लेकिन आपको तो बातें करनी है टिकटॉक वर्सेस यूट्यूबर की। यार दोनों एक तो अलग अलग तो प्लेटफॉर्म है, और जो यूट्यूब है, यूट्यूब की यार हमेशा एक वैल्यू रही है, यूट्यूब की तरफ हमेशा लॉयल्टी रही है, मेरी तो खासकर रही है। मैंने आज तक टिकटॉक अपने फोन में इंस्टॉल नहीं किया, मैंने आज तक टिकटॉक पर अकाउंट नहीं बनाया। मुझे तरह तरह की चीज आती थी, अगर आप ये कर लोगे तो टिकटॉक पर ऐसे फेमस, इतना और भी ज्यादा आपके नंबर्स बढ़ जाएंगे भाई, और भी आपके डबल सब्सक्राइबर हो जाएंगे, डबल Instagram बढ़ जाएगा, ये बढ़ जाएगा। मैंने तो नहीं बनाया क्योंकि अपनी वो रहा नहीं है, मैंने उसका कंटेंट भी कभी नहीं देखा। लेकिन मैं उसके बनाने वाले जो उस पर कंटेंट बनाते हैं, मैं उसके कंटेंट बनाने वालों से भी हेट नहीं करता जब तक कोई ऐसी गलत बातें ना करे। जैसे कि मैंने कोई वीडियो चल रही थी जिसमें जैसे कैरी ने भी रोस्ट किया था, तो जब तक कोई ऐसी गलत बात ना बोले तब तक मैं किसी से, मेरे मन में उस बंदे के लिए भी या किसी के लिए भी कुछ नहीं है कि यार हाँ। लेकिन मेरा कहना यह है कि देश में और समस्या इतनी चल रही है। अभी एक राजस्थान में पंद्रह साल की बच्ची का रेप हुआ, उसके बारे में कोई बात ही नहीं करेगा, उसके बारे में कोई बात ही नहीं करेगा। बातें करनी है टिकटॉक के बारे में, यूट्यूब, यार देखो यूट्यूब और टिकटॉक में बहुत फर्क है। यूट्यूब का जो कंटेंट है, यूट्यूब के जो क्रिएटर हैं, उनको एक वीडियो बनाने में बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस दिन लग जाते हैं। दोनों आप समझते क्यों नहीं, दोनों ऑडियंस अलग है। अगर किसी को पंद्रह सेकंड का एंटरटेनमेंट करना है तो वो टिकटॉक पे जाएगा, अगर किसी को पंद्रह सेकंड के लिए बीस सेकंड के लिए एंटरटेनमेंट करना है वो टिकटॉक पर जाएगा। किसी को पंद्रह सेकंड से लेकर दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट का एंटरटेनमेंट देखना है वो यूट्यूब पर आएगा। मेरी हमेशा प्रायोरिटी यूट्यूब रहेगी। आज आप मुझसे पूछो कि तेरे को यूट्यूब पसंद है टिकटॉक पसंद है, मुझे यूट्यूब पसंद है और हमेशा पसंद रहेगा। यूट्यूब दिल में बसता है क्योंकि यूट्यूब ने पहचान दिलाई है। आज आपके सामने मैं जो भी बैठा हूं आप सबकी वजह से और यूट्यूब की वजह से बैठा हूं। लेकिन मैं ऐसे मुद्दों में नहीं पड़ता कि वो वर्सेस ये वर्सेस वो वर्सेस ये, नहीं यार, थोड़े समझदार बनो, बड़प्पन दिखाओ। और बहुत सारी बातें हैं जिसके बारे में हमें बात करनी है।
अगर आप इंटरनेट पर लिखोगे या इंटरनेट पर लिखोगे कह रहा हूं सॉरी, अगर आप इंटरनेट पर देखोगे कोई किससे भिड़ रहा है, कोई किससे भिड़ रहा है, कोई किससे भिड़ रहा है, सारे के सारे इंटरनेट गैंगस्टर बन जाते हैं। अरे सामने आके फेस टू फेस बात नहीं होगी, और सामने आते के साथ ही जब बैठेंगे और भाई कैसे हो, क्या हाल चाल है, बिग फैन, ये डबल फेस है, सबका यही है। लेकिन मेरी आप लोगों से अपील है, जो मेरे लोग हैं, है ना, वो कुछ ना कुछ ऐसी चीजें करें जो कोरोना वायरस से रिलेटेड लोगों को जागरूक करें। और सौ चीजें हैं यार, बहुत लाइफ में ऐसी चीजें पड़ी हैं हमारे में। अब बात आ जाती है अ, अ, अब जो कैरी की वीडियो डिलीट हुई है वो यूट्यूब से डिलीट हुई है, उस पर बहुत ज्यादा लोगों ने रिपोर्ट करी है। मुझे भी बहुत दुख है उस चीज का। एक वीडियो बड़ी मुश्किल में बनती है, बड़ी मुश्किल में वो निकल के आती है, उसका जो कंटेंट होता है वो लिखने से लेके राइटिंग से। अभी जो मैं वीडियो कर रहा हूं, ये जब वीडियो मैंने जब शूट करी थी पहले, ये वीडियो पांच दिन में शूट हुई थी और छह सात दिन मुझे इसे लिखने में लगे थे, और पांच दिन से मैं इसकी सुबह शाम एडिट कर रहा हूं, तो लग गए पंद्रह बीस दिन, वो एक मेहनत है। और इस वीडियो को कोई एकदम से उड़ा दे तो मुझे बड़ा दुख होगा। तो उसकी रिपोर्ट हुई है, इसमें यूट्यूब की कोई गलती नहीं है, उसकी रिपोर्ट हुई है, फिर वो यूट्यूब ने हटाई है। उसका दुख मुझे ज़्यादा इसलिए भी क्योंकि वो रिकॉर्ड बना रही थी, एक से एक नए रिकॉर्ड, मुझे प्राउड फील होता है, मुझे अच्छा लगता है। हमने भी परिचय पर एक से एक रिकॉर्ड बनाए थे, दो चार पांच दिन में दो मिलियन लाइक्स करे थे, तो बहुत खुशी हुई थी मुझे अंदर से। अब ऐसे ही रिकॉर्ड में इससे भी डबल ट्रिपल रिकॉर्ड देख रहा था, मुझे और खुशी हो रही थी। खासकर खुशी इसलिए हो रही थी मेरा दोस्त कर रहा है, लेकिन वो वीडियो नहीं रही अनफॉर्चुनेटली, बड़ा मुझे दुख हुआ। अब आगे क्या, आगे क्या, आगे मेरा सवाल आपसे ये है, ये नेगेटिविटी, ये गलत चीजें जितनी भी चल रही है ना, इससे निकलो। उसने ये बोल दिया, इसने वो बोल दिया, उसने वो बोल दिया, इसने वो बोल दिया, कैरी ने एक फाइनल स्टेटमेंट दे दिया, उसकी वीडियो नहीं आ रही, ठीक है। मैं कह रहा हूं यार, अभी हमारा देश ना इतना ऑलरेडी इतना परेशान चल रहा है, आप किसी भी चीज से किसी भी चीज का कंपैरिजन करना या वो करना बंद कर दें, ठीक है। इंटरटेनमेंट लें, मजे लें, बढ़िया करें। अब अगर मेरी आप साइड, अब मुझसे पूछेंगे भाई आप किसकी साइड हो, ठीक है, देख मैं देखो मैं सिंपल बताता हूं, मैं मुझे लोगों ने बोला कि भाई आपने कैरी को सपोर्ट करी है तो उसके लिए थैंक यू। मैं भी कहता हूं कि कैरी मेरा अच्छा दोस्त है, मैंने इसलिए सपोर्ट करी। और भी यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जिनको समय समय पर कभी दुविधा आती है, परेशान होते हैं, वो मुझसे कांटेक्ट करते हैं, मैं जरूर मदद करता हूं। क्यों? क्योंकि ये मेरा एक वो बन चुका है कि हाँ शायद मेरे को इतना, मेरे को दो ढाई साल हो गए हैं नंबर्स में मैं इंडिया का नंबर वन यूट्यूबर हूँ, तो लोग सोचते शायद अमित तक जाएंगे तो रीच और हो जाएगी सामने, शायद अमित डायरेक्ट यूट्यूब से बात कर ले। बीच में लोगों के चैनल जब डिलीट हो रहे थे, जा रहे थे, तब मुझसे बहुत लोगों ने कॉन्टेक्ट किया, तब मैंने सीधा यूट्यूब से बात किया। अच्छी चीजें करने में बहुत मजा आता है, है ना। अब कोई गाली बक रहा है, कोई कुछ बक रहा है, यार तू गाली बक के कोई क्या कर लेगा, है ना। क्यों कर रहा है यार ये सब चीजें, क्यों कर रहे हो? मत करो ना, पॉजिटिव साइड रखो, अच्छी साइड रखो। अरे तुमसे कोई गलती हुई है, कैमरे के सामने गलती मानो और मूव ऑन करो और चलो। एक गलती को सुधारने के चक्कर में दूसरी गलती करेगा, तीसरी करेगा, चौथी करेगा, चार पांच गलती करता रहेगा। खामा का गलती के ऊपर गलती, गलती के ऊपर गलती, गलती स्क्वायर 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 बनाता जा रहा है तू खामा खाई। मैथमेटिक्स का टीचर थोड़ी ना बन रहे हो यार। गलती मानो, मूव ऑन करो। अपने देश में ऑलरेडी इतनी परेशानी चल रही है, उस पर कुछ बोल लो, उस पर कुछ बना लो, चार लोगों की मदद कर दो, अच्छा लगेगा। यूट्यूब पर जो कैरी भाई का वीडियो रिमूव हुआ वो आ सकता है नहीं भाई, जैसा कैरी ने कल स्टेटमेंट दिया वो नहीं आ सकता, जैसा कैरी ने बोला है। बहुत अच्छा किया भाई लाइव आकर, थैंक यू यार, थैंक यू सो मच। तो मेरा कहना यही है यार, अच्छी चीजें मैं देखता हूं, कॉमेडी। मैं देखो रोस्टिंग एक हमारे इंडिया में बहुत टाइम पहले से हो रही है, रोस्टिंग करते हैं। अब मैं जब नया नया यूट्यूबर आया था, मेरी भी बहुत लोगों ने रोस्टिंग करी थी, ठीक है। क्या मैं लड़ा उनसे? बल्कि किस जिन जिन्होंने रोस्टिंग भी करी उनसे मेरी बाद में बात भी हुई, मैंने कहा बढ़िया कर दिया, कोई बात नहीं। क्यों? क्योंकि मेरा ना वो छोटा आइडिया नहीं था कि यार इसने रोस्टिंग करी है मैं इसको दबा दूं या मैं इसको वो कर दूं। नहीं नहीं यार, अपनी ये मेंटेलिटी नहीं है, अपने सपने ही बहुत बड़े हैं। छोटी छोटी चीजों में फंसे रह जाएंगे तो छोटे छोटे ही बन के रह जाएंगे, फिर पहचान बड़ी नहीं बन पाएगी। तो अपने को रोस्ट किया, अपनी सारी चीज हुई, मैंने तो लाइट, मैंने हमेशा आराम से लिया, आगे बढ़ा, कोई बात नहीं, वो चलती है। कैरी रोस्ट अब से नहीं, बहुत पहले से करता है, अच्छा रोस्ट करता है। मेरा फेवरेट, मैं सारे इंटरव्यूज में हमेशा बी यूनिक और उसका नाम लेता हूं क्योंकि मेरे को दोनों बहुत पसंद है, बी यूनिक और कैरी, और बहुत अच्छे मेरे दोस्त भी हैं। यूट्यूब में जितने भी यूट्यूबर्स हैं सब में मेरा कैरी और इनसे मेरा बहुत लगाव है, बी यूनिक से, दोनों से, और दोनों मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। तो वो चलता आ रहा है, सुनो, आगे बढ़ो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, चलता रहेगा वो। मजे की साइड रहो, ठीक है। इंटरटेनमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है। अब इंटरटेनमेंट के चक्कर में क्या हो जाता है कभी कभी कि मैंने एक चीज नोटिस करी है कि जो एक वर्ड चल रहा है आजकल की छक्का, यार ये तुम किन्नर समाज की बेइज्जती कर रहे हो, मत बोलो किसी को ऐसा। वो लोग कितने टाइम से अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं कि उन्हें समाज एक्सेप्ट कर ले, समाज एक्सेप्ट कर ले। आप किसी को भी ऐसे बोल रहे हो, उसका कंटेंट अच्छा नहीं है उसको बोल दो कि भाई तेरा कंटेंट अच्छा नहीं है, देखना बंद कर दो, देखना बंद कर दो। आप खुद ही उसकी इतनी हाइप बना देते हो, इतनी हाइप बना देते हो, इतनी हाइप बना देते हो कि मुझे पता लगी, मेरे दोस्त को पता लगी, दोस्त के बुआ को पता लगी, उसके फूफा को पता लगी, उसके मौसी को, नाना को, नानी को, नानी के बच्चों को, ऐसे घूम घूम के घूम घूम के पूरे खानदान में पता लग गई। कर दिया आपने उसको फेमस। अच्छे टैलेंट को कर दो। मैं आपको बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स दे दूंगा जिनके बहुत कम सब्सक्राइबर हैं और बहुत अच्छा काम करते हैं, मैं उनके आपको लिंक दे दूंगा, आप उनको करो, है ना। ये मेरा कहना है यार। हमारा देश अभी कोरोना से लड़ रहा है। ऑलवेज मैंने हमेशा एक बात बोली है कि मुझसे भी गलतियां हुई हैं अपनी वीडियोस में कि हाँ मुझे भी कह देते थे कि यार अमित तो ऐसा पोर्ट्रेट करता है लड़कियों को, वैसा करता है। ठीक है यार, जैसा मैंने अपने आसपास ऑब्जर्व किया वैसा, लेकिन मैंने कभी किसी पर पर्सनल अटैक नहीं किया। मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट है कि मैं भी समय के साथ बदला हूं, समय के साथ मैंने भी सीखा है, आप भी सीखोगे, लेकिन किसी को छक्का मत बोलो, ये गलत बात है। वो यार उनका अलग दर्द है, वो अलग, उनकी लाइफ में ऑलरेडी बड़ा स्ट्रगल है, उन्हें समाज एक्सेप्ट नहीं कर रहा, बहुत सारी चीजें हैं, उनको तो बीच में मत लाओ। जो गलत है उसको गलत बोलो, मैं तो मना ही नहीं कर रहा, मैं तो मना ही नहीं कर रहा। कैरी की जब वीडियो आई थी, मैंने जब वीडियो देखी थी, मैंने जब कैरी की वीडियो आई थी मैंने स्वाइप अप डाला था कि हाँ आप लोग देखें। उसका मतलब, मेरा मतलब ये नहीं था कि नेगेटिविटी हो, मेरा मतलब ये था मैंने देखा कुछ बातें मुझे कैरी की बहुत ज्यादा उसमें लॉजिकल लगी, जो हाँ मेरे को लगा कि हाँ ये है, वो मेरा भाई है, मैंने उसको भाई की तरह सपोर्ट किया है। कल को वो कुछ गलती करेगा मैं उसको गलती भी बोलूंगा, और हमारे बीच में ऐसा ही होता है, कल को मैं भी कुछ गलती करूंगा, आप मुझे बोलोगे, कैरी मुझे बोलेगा, कोई भी मुझे बोल देगा। लेकिन यार अभी देश के हालात खराब चल रहे हैं, देश के हालातों के बारे में बात कर लो, इन फालतू की चीजों पर मत ध्यान दो, किसी को बेवजह मत हाईलाइट करो। टिकटॉक मैं बताता हूं, मैंने टिकटॉक पर आज तक अकाउंट नहीं बनाया, ना मैंने टिकटॉक पर आज तक अकाउंट बनाया है और ना मैंने आज तक टिकटॉक अपने फोन में डाउनलोड करा। मेरी टिकटॉक से कोई नफरत नहीं है, वहां पर कोई जो काम करते हैं मेरी उनसे भी कोई नफरत नहीं है, ठीक है। मुझे गलत वो लोग लगते हैं जो गलत बोलते हैं, मेहनत हम कर रहे हैं, आप कर रहे हैं, सभी बराबर मेहनत कर रहे हैं। सभी को शुक्र मनाओ यार कि अभी आपको प्लेटफॉर्म मिले हुए हैं, टिकटॉक मिला हुआ है, Instagram है, यूट्यूब है, Facebook है, कितना है। ऑडिशंस के लिए आपको लाइन में तो नहीं लगना पड़ता ना आपकी ऑडिशन हो रहे हैं और आप उसके लिए लाइन में लग रहे हो, नहीं ना। कम से कम आपको इस काबिल बना दिया ना, ये ऊपर वाले की दया है आपकी। ये टेक्नोलॉजी का टाइम है, ये आज की जनरेशन है, ये यूथ है कि आज हमारे पास इतनी सारी सुविधाएं हैं। सुविधाओं का अच्छा इस्तेमाल करो ना। कल को किसी का रेप हो, किसी के साथ गलत हो, तब भी ऐसे ही यूनिटी दिखाना। अभी जो भुखमरी में लोग हैं, गरीबी में लोग हैं, थोड़े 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 पैसे मिलाकर भी उनको दे दोगे तो हेल्प हो जाएगी। इंटरनेट पे उनके लिए इतना बोल दो, बहुत अच्छा लगेगा। मैं ये कह रहा हूं आपसे कि अभी उसकी लड़ाई हो गई, इसकी लड़ाई हो गई, मैं भी इंटरनेट पर यही देखता रहता हूं। खैर ये बात तो सच हो गई है कि आदमी जब खाली है तो वो बहुत सोचता है, बहुत कुछ करता है। ये आम लोगों के लिए नहीं, ये आर्टिस्टों पर भी बहुत ज़्यादा होता है। मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि जितना ज़्यादा हो सके पॉजिटिव बातें करें, पॉजिटिव माहौल में रहें। अब यार कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं, मैंने कुछ इस चीज़ का वो नहीं लिया। मैं हमेशा जेन्युइन बात यही बोलूँगा और मैं इसी चीज़ को अप्लाई करता हूँ कि जब आदमी अच्छी अच्छी सोच रखता है, अच्छी अच्छी बातें करता है, तो वो अच्छा एटमॉस्फेयर में चला जाता है। यहाँ कोरोना वायरस हो रखा है, ये हो रखा है, आप एक बंदा है जिसकी बात के कोई ना लॉजिक है ना कुछ है, छोड़ दो यार, खत्म, आगे बढ़ते हैं, अपनी चीजें करते हैं अच्छी अच्छी, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। जरूरी नहीं है यार अब ज्यादा वो किसी को करना, अच्छी चीजें करो, पॉजिटिव चीजें करो, अपने हाल पे छोड़ दो। एक टाइम के बाद आदमी भी इरिटेट हो जाता है, परेशान हो जाता है, छोड़ दो उसको, उसके हाल पे छोड़ दो। अब अपनी चीजें करनी है हमें कि अपनी चीजें कैसे हों। राम राम शुभम, राम राम। हेलो हेलो सभी को हेलो। तो बस मेरा यही था कि हर चीज पर वो नहीं चाहिए होता है ना, कि मेरी एडवाइस यही है कि भाई अपना अभी देश में और सारे इतने सारे मुद्दे हैं, अभी देश कोरोना से लड़ रहा है, दिन रात मेरी तो नींद ही उड़ी रहती है कि यार वो कब दिन आएगा कि मैं बाहर निकलूं, आप लोगों से मिलें, कब पहले जैसे नॉर्मल दिन हो पाए, वो हो पाए। पॉजिटिविटी बांट लो यार थोड़ा सा।
बाकी बात है कि यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक की, तो यार देखो मेरा यही कहना है, मैं फिर से यही बात कहूँगा कि मेरी प्रायोरिटी हमेशा यूट्यूब रही है। मैंने यूट्यूब को टाइम दिया है, यूट्यूब ने हमें सपोर्ट किया है, यूट्यूब ने हमेशा प्यार दिया है और मैं उसका हमेशा रहता हूँ। आप लोग जितना प्यार आप लोगों ने दिया वो कहीं मिलता ही नहीं, कुछ प्यार और कभी कमाया नहीं जाता, चाहे कितनी भी दौलत आ जाए। तो बहुत सीधी सी बात है। वीडियो कब आएगी? वीडियो यार एक दो दिन में आ जाएगी, पक्का आएगी भाई। आ, आज ही आ जाती, लेकिन मुझसे वो एडिट में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। हेलो रामू भाई बोल रहा है कि नाम बोल दो। कुछ सवाल जवाब हो जाए, सवाल पूछिए मैं जवाब देता हूं। Hello Anuj, hello Kaushal, hi hi. कुछ अच्छे से बढ़िया से सवाल हो जाएं जिसके जवाब दिए जाएं।